गणेश जी ने डाला है डेरा, माँ लक्ष्मी की बरस रही है महिमा अपार। चमचमाते दियों के साथ आ गया है दीपावली का त्योहार। पारस परिवार की तरफ से आप सभी को दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं। हम यही कामना करते हैं कि माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद सदैव आपके साथ बना रहे। मैं रेखा गोस्वामी आप सभी का स्वागत करती हूँ हमारे YouTube channel Paras Parivar glory of Sanatan Dharma में। दीपावली का त्योहार आ गया है, सबने पूरी तैयारियां कर ली हैं माँ लक्ष्मी को अपने घर बुलाने की। लेकिन आपने हमेशा माँ लक्ष्मी के पूजन की बात की है, आपने ये भी जाना है कि दीपावली क्यों मनाई जाती है। आज अपने इस कार्यक्रम के माध्यम से हम आपको कुछ ऐसी बातें बताएंगे जिससे कि इस दिवाली का महत्व और ज़्यादा बढ़ जाएगा। और आज ये तमाम जानकारियां लेकर हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं माता रानी के लाडले और आप सभी के चहेते पारस भाई गुरुजी। तो चलिए सबसे पहले भाई जी का स्वागत करते हैं और फिर चर्चा करते हैं इस विषय पर। भाई जी आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले आपको दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं। जय माता दी।
जय माता दी आपको और जय माता दी आपको। आप सभी को दीपावली की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं। और ये दिन आपके और आपके परिवार की ज़िंदगी का सबसे बेहतरीन दिन हो। और इसी के साथ सिस्टर आपके लिए भी शुभकामनाएं इस दिवाली की। जय माता दी आपको और फिर से जय माता दी आपको।
भाई जी आपसे जानना चाहूँगी, दीपावली का त्यौहार अकेला नहीं होता, अपने साथ कई सारे त्यौहार लेकर आता है। ऐसे में आपसे जानना चाहूँगी क्यों है इसका महात्म इतना बड़ा?
दीपावली का ये पर्व जो है ये बहुत बहुत बड़ा पर्व है और इस पर्व को पंच पर्व भी कहा जाता है, क्योंकि पांच पर्व एक साथ आते हैं। किसी भी धर्म के अंदर पांच पर्व एक साथ लगातार कहीं भी नहीं आते हैं। और ये पांच दिन जो हमारे सनातनी है, भारत से जुड़ी जो सभ्यताएं हैं, जो हिंदू लोग हैं, बहुत ही भव्यता के साथ और बहुत धूमधाम के साथ मनाते हैं। और जो व्यक्ति हिंदू है, जो सनातनी है, उसके लिए दीपावली का बहुत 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 ज़्यादा महत्व है, क्योंकि दीपावली दुनिया का सबसे बड़ा त्यौहार बन जाता है। कार्तिक मास की अमावस को मनाया जाने वाला त्यौहार ये पूरे ऑल ओवर वर्ल्ड के चप्पे चप्पे में मनाया जाता है। आप कहीं भी देखेंगे आपको दीपावली की धूमधाम, बिग बैंग हर जगह आपको दिख रही होंगी। और हर देश, हर धर्म इसे दिल खोल कर अपना रहा है। और अपनाए भी क्यों नहीं, क्योंकि इसकी खूबसूरती बहुत ज़बरदस्त है, बहुत बहुत ज़बरदस्त है। और ये दिन अपने आप में इतनी रहस्यमयता समेटे हुए है कि इस दिन कहा जाता है कि जो भी आदमी उस लक्ष्मी को मना ले उसका पूरी ज़िंदगी एकदम तर जाती है, उसका पूरा साल चलता रहता है और एकदम बढ़ता रहता है वो आदमी। तो यहाँ पर अब बात करते हैं सभी धर्मों की। यहाँ पर मैं बात करता हूँ स्वामी राम तीरथ की। स्वामी राम तीरथ जो पंजाब में पैदा हुए उन्हें पूरी दुनिया जानती है। इसी दिन उन्होंने समाधि ली थी दीपावली वाले दिन, क्योंकि दीपावली का दिन महान है। अब आगे चलते हैं महर्षि दयानंद सरस्वती। महर्षि दयानंद सरस्वती जी ने भी दीपावली के दिन ही अपने देह का त्याग किया था, क्योंकि ये दिन महत्वपूर्ण है, इसी दिन समाधि अवस्था के अंदर गए। इसके बाद भगवान बुद्ध, उन्होंने अपनी पूर्ण अवस्था के अंदर उस परमात्मा को पाने के लिए, उस निर्वाण को पाने के लिए पता नहीं क्या क्या किया, लेकिन उनको निर्वाण जो प्राप्त हुआ वो दीपावली के दिन ही प्राप्त हुआ, इसी दिवाली वाले दिन प्राप्त हुआ। तो इसलिए बौद्ध धर्म के अंदर भी दीपावली का बहुत ज्यादा महत्व है। अब इसके आगे चलते हैं जैन धर्म में। जैन धर्म के जो संस्थापक हैं भगवान महावीर, उनको भी मोक्ष दीपावली के दिन ही प्राप्त हुआ था। और तो और कहा जाता है कि ग्रेट अकबर जो दीने इलाही के परिवर्तक थे, वो भी दिवाली वाले दिन 40 गज बांस ऊंचा लगाकर उसके ऊपर बहुत बड़ा दिया जलाते थे। ऐसा कोई व्यक्ति नहीं है जो इस दीपावली के दिन की भव्यता को नहीं जानता। इसके बाद अब आगे चलते हैं। आज ही के दिन, इसी दिन 1577 ईस्वी के अंदर अमृतसर के अंदर सिखों के सबसे बड़े सबसे बड़े गुरुद्वारे की स्थापना की गई, जिसे हम स्वर्ण मंदिर के नाम से जानते हैं, जो कि अमृतसर के अंदर है। इसी दीपावली के दिन गुरु हरगोबिंद जी बावन राजाओं के साथ ग्वालियर की जेल से बाहर आए थे। इसलिए सिख धर्म के अंदर भी दीपावली के इस दिन और रात का बहुत बहुत ज़्यादा महत्व है और इसकी महत्वता को जानते हुए ही हर धर्म और हर व्यक्ति ने इसे दिल खोलकर अपनाया है, चाहे वो किसी भी धर्म के बच्चा हो, चाहे वो कहीं भी रहता हो। लेकिन जब दिवाली वाले दिन फुलझड़ियाँ जलती हैं, पटाखे जलते हैं, तो वो खुद कहता है कि मुझे दिवाली मनानी है। तो इतना ज़बरदस्त और इतना भव्यता के साथ ये त्यौहार है। इसी के साथ जय माता दी आपको और जय माता दी आपको।
तो आप सभी ने जान लिया है कि दीपावली का ये त्यौहार इतना बड़ा किन कारणों से बना है। हर धर्म में इसका महात्म्य है, हर धर्म में इसका महत्व है। भाई जी, अब आपसे जानना चाहूँगी कि क्यों शुरू हुई दीपावली की ये प्रथा?
सिस्टर, ये दिन हिंदू धर्म के लिए, सनातनियों के लिए सबसे सबसे महत्वपूर्ण है। इस दिन की शुरुआत हुई है प्राचीन प्राचीन युगों युगों पहले शुरुआत हुई है, जब लंकापति रावण का वध करने के बाद भगवान राम अपने घर अयोध्या वापस आ रहे थे, तो पूरे अयोध्या वासियों ने 14 वर्ष बाद भगवान राम के आगमन की खुशी में अपने घर के अंदर, अपने आंगन के अंदर, अपने बगीचों के अंदर दिए जलाकर भगवान राम के आने का स्वागत किया था। और इस दिन के जुड़ने के कारण इस दिन की भव्यता बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है और तभी से उन्हीं युगों युगों से ये परंपरा आज तक चलती आ रही है, जिसे हम आज भी निभा रहे हैं। इसे पूरा हिंदुस्तान निभाता है। इसके साथ साथ इस दिन के लिए और भी बहुत ज़्यादा महत्व हमारे लिए जुड़ जाता है, क्योंकि हम देखते हैं कि पूरी दुनिया लक्ष्मी पूजन भी करती है इस दिन, क्योंकि लक्ष्मी के बिना दुनिया में कोई भी चीज़ संभव नहीं है। और हर व्यक्ति आज के दिन लक्ष्मी पूजन कर रहा होता है, माँ लक्ष्मी को मना रहा होता है। हर आदमी चाहता है कि आज के दिन माँ लक्ष्मी मेरे घर आए, माँ लक्ष्मी की कृपा मेरे ऊपर प्रदान हो और मैं अपने परिवार और समाज के सपनों को पूरा कर पाऊँ। और माता लक्ष्मी कहा जाता है कि स्वर्ग से इस दिन उतरकर हर घर के अंदर जाती है, बट वो किस घर में जाती है? वो उस घर में जाती है जहां नकारात्मकता नहीं होती। वो उस घर में जाती है जहां पर साफ सफाई सुंदरता बनी होती है। वो उस घर में जाती है जहां पर बहुत ज्यादा रोशनी होती है। वो उस घर में जाती है जहां पर माँ लक्ष्मी को पूरा परिवार मन से न्योता दे रहा होता है अपने घर में आने का। वो वहां पर जाती है जहां पर प्रेम होता है। और जिस घर में माँ लक्ष्मी का वास हो गया, जिस घर में माँ लक्ष्मी आ गई, समझ लीजिए उसी समय से, उसी क्षण से उसके घर की दरिद्रता दूर हो जाती है। इसलिए भी दीपावली के इस दिन को हम बहुत धूमधाम से मनाते हैं। जय माता दी आपको और फिर से जय माता दी आपको।
तो आपने जाना कि दीपावली के पीछे का क्या कारण है, क्यों मनाया जाने लगा दीपावली का त्यौहार। भगवान श्री राम के आगमन पर यह त्यौहार मनाया जाने लगा। अब आपको बताएंगे कि दीपावली का त्यौहार अगर आप मनाएं तो कैसे मनाएं, क्योंकि हर साल आप वही लक्ष्मी जी की पूजा करते हैं, हर साल वैसे ही आप अपने घर को सजाते हैं, लेकिन आज हम आपको कुछ अलग और कुछ हटके बताएंगे। भाई जी, दीपावली के अगर त्यौहार की बात की जाए तो हर कोई हर तरह से वैसे ही मनाता है हर साल की लक्ष्मी जी का पूजन करना है, घर की सफाई करनी है, दिए जलाने हैं। आपसे जानना चाहूँगी कैसे मनाया जाना चाहिए दीपावली का त्यौहार?
अ, सिस्टर, एक चीज़ को ध्यान रखिएगा आप सभी भी कि कोई भी दिन हो, कोई भी पर्व हो, रूल्स वैसे के वैसे रहेंगे, प्रिंसिपल कभी भी नहीं बदलते, रूल्स आपके हमेशा वैसे के वैसे चलते हैं। आज जो मैं बोलने जा रहा हूँ, आप 10 साल बाद दिवाली मना रहे हो, आपके बच्चे 100 साल बाद दिवाली मना रहे हो, या आपका वंश 1000 साल बाद दिवाली मना रहा हो, दिवाली मनाने का जो प्रिंसिपल है, जो रूल है, वो वैसे के वैसे रहेंगे और कुछ भी कभी भी चेंज नहीं होगा। क्योंकि जिसके लिए हम दिवाली मनाते हैं उसी के लिए हम दिवाली मनाते हैं। जिस तरीके से हमारे वैदिक संस्कृति जो हमारी चल रही है दीपावली के इस पर्व को मनाती है, वैसे ही हम आगे भी मनाएंगे, तो इसमें कभी भी बदलाव नहीं होंगे। तो जो मैं बोल रहा हूँ इसे आप ध्यान से सुन सकते हैं और इसे लिख भी सकते हैं। इसी तरीके से दीपावली मनेगी जिंदगी भर, हमेशा के लिए। तो यहाँ से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने अभी आपके साथ बात किया था कि भगवान राम इस दिन घर वापस आए थे और उन्हीं के स्वागत के लिए पूरे अयोध्या वासियों ने दिए जलाए थे भगवान राम के आने की खुशी पर। तो आप भी अपने घर के अंदर इस दिन दिए जरूर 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 जलाएंगे। कहा जाता है कि इस दिन अपने घर, अपने आंगन, अपनी गैलरी, अपने छत, अपने वॉशरूम और रसोई के अंदर दिया जरूर जरूर जलाना चाहिए। साथ ही साथ इस दिन ऐसी जगह जहां पर आपने जलाशय के भंडार रखे हैं, जो पानी है वही धन है, जहां पर आपने पानी को स्टोर किया हुआ है वहां पर हर हाल के अंदर एक दिया आपका जलना चाहिए। और दियों के क्रम कुछ अच्छे हो जाएं तो ज्यादा और बढ़िया हो जाता है, क्योंकि भगवान राम 14 साल का वनवास काटकर अयोध्या वापस आए थे, तो 14 के क्रम में दिए जलाएं तो ज्यादा अच्छा होता है। 14, 28, 42, 56, इस क्रम के अंदर अगर आप दिए जलाएं, छोटा घर बड़ा घर, बस 14 के क्रम के अंदर अगर आप दिए जलाते हैं तो ज़्यादा अच्छा होता है। और ये दिए मैंने आपको जहां जहां बोला है वहां वहां ज़रूर जलाएं। इसके बाद आगे चलते हैं, माँ लक्ष्मी का स्वागत करना है। माँ लक्ष्मी का स्वागत एक ही तरीका है, सीधा तरीका है और ये जिंदगी भर चलता रहेगा।
केले के पत्ते से अपने घरों को सजाएं। केले के पत्तों से आप केले के पत्तों के फूल बना सकते हैं। आजकल बहुत बहुत फैंसी आर्ट डिजाइन मिलते हैं आपको केले के पत्तों से बने हुए, उनके साथ आप अपने घर की सजावट कर सकते हैं। केले के बारे में बोला जाता है कि भगवान विष्णु को अत्यंत प्रिय है ये, और भगवान विष्णु को जो अत्यंत प्रिय है उनकी पत्नी को तो वो अत्यंत प्रिय होगा ही होगा। तो केले के पत्तों से आप अपने घर को सजा सकते हैं। बहुत बहुत पॉजिटिव एनर्जी आती है इसके साथ। और साथ ही साथ में अपने घर में माँ लक्ष्मी के स्वागत के लिए, माँ लक्ष्मी की कृपा को प्राप्त करने के लिए, माँ लक्ष्मी को घर आने का निमंत्रण देने के लिए, जैसा शादी के कार्ड के ऊपर आप देखते हैं एक कलश होता है, कलश के अंदर एक नारियल रखा होता है। जब भी आप अपने बच्चों की शादी करते हैं, शुभ निमंत्रण भेजते हैं, तो ऐसे ही भेजते हैं आप। तो ऐसा ही निमंत्रण माँ लक्ष्मी को आपने देना है। अपने घर के दरवाजे के दोनों तरफ कलश को स्थापित करना है, कलश में पानी भरना है और उसके ऊपर नारियल रखने हैं दो। इसका मतलब होता है कि आप माँ लक्ष्मी उस भगवती को अपने घर आने का निमंत्रण दे रहे हैं। और जब आप निमंत्रण देंगे अच्छे मन से तो माँ भगवती, माँ लक्ष्मी क्यों नहीं आएगी आपके घर। इसके बाद कई लोगों की प्रॉब्लम रहती है कि पारस भाई मकान नहीं बन रहा मेरा, मेरा मकान नहीं बन रहा, दुकान नहीं बन रही, किराए के अंदर घूम रहे हैं, किराए से परेशान हो गए, किराया किराया किराए के ऊपर घूम रहे हैं हम, हमेशा ऐसी बात करते रहते हैं। उन सभी के लिए और उन सब के लिए भी जो मकान बना हुआ है जिनका और, और बड़ा लेना चाहते हैं, इस दिन जरूर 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 खरीदिए।
हटरी,
आप एक मंजिल ले सकते हैं, आप दो मंजिल ले सकते हैं, तीन मंजिल ले सकते हैं, जरूर खरीदिए।
हटरी, हटरी,
और खरीदने के बाद फुलियों से, खिलौनों से, मिठाई से उसे भर दे और पूरा परिवार अपनी जेब से थोड़े थोड़े पैसे निकाल कर उसके अंदर डाले।
हटरी।
महारानी लक्ष्मी की ऐसी कृपा होगी कि माता आपका मकान बनाएगी। इन किरायों के झंझटों से आप मुक्त होंगे, आप बाहर आएंगे। ये दिवाली के दिन की भव्यता है। इसके बाद आगे और चलते हैं कि जब आप पूजा करते हैं, पूजा की थाली के अंदर धनिए के बीज जरूर रखिएगा। धनिया माँ लक्ष्मी को अत्यंत अत्यंत प्रिय है। और एक उपाय जो कि मैं 15-16 साल से, जब से मैं टीवी पर आपके साथ हूं तब से मैं आपको हमेशा बोलता हूं, और जो मुझे जानते हैं, जो मुझे 2004, 3, 5 से जान रहे हैं, वो ये उपाय आज तक कर रहे हैं। और जो लोग मुझे नहीं जानते इसको जरूर कीजिएगा। कौड़ियां 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, इस क्रम के अंदर कौड़ियां आपने लेनी है। कौड़ियां समुद्र में से निकलती हैं और समुद्र में से जो भी निकलेगा वो माता लक्ष्मी का भाई या बहन होगा, क्योंकि माता लक्ष्मी का अवतरण ही समुद्र से हुआ था। और उन कौड़ियों को हल्दी में भर कर रख कर आप रात के समय की जो आप पूजा करते हैं, आप लक्ष्मी कुबेर की जो पूजा करते हैं, वो पूजा को कंटिन्यू कीजिए, अपनी पूजा को बेहतरता के साथ कीजिए, महारानी भगवती की, माँ लक्ष्मी की आरती कीजिए और पूजा के बाद पूरी रात उन कौड़ियों को वहां पर रहने दीजिए। और उसके बाद जब सुबह होगी, मॉर्निंग होगी, उन कौड़ियों को आपने रखना है जहां पर भी आप अपने धन को रखते हैं।
चाहे अपने दुकान में, चाहे अपने ऑफिस में, चाहे अपने घर में, चाहे अपनी तिजोरी में, चाहे अपनी अलमारी में, जहां भी आप रखते हैं आप इसको रख सकते हैं। आपके लिए ये गुड लक होगा। आप देखेंगे कि ज़िंदगी के अंदर नए नए परिवर्तन हुए हैं। और मेरे इस उपाय को जिसने एक बार शुरू किया आज तक उसने बंद नहीं किया। जय माता दी इसी के साथ आपको। अब इसके बाद आगे चलते हैं, जो कि ज़रूर और ज़रूर करना है। इसके बिना भाग्य किसी का नहीं जागा, ना जाग सकता है। इसलिए अगर आप अपने भाग्य को जगाना चाहते हैं, अपने परिवार के भाग्य को जगाना चाहते हैं, तो ये उपाय ज़रूर ज़रूर करना है। आज की इस दीपावली वाले दिन किसी भी गरीब का दिल नहीं तोड़ना है, किसी भी हाल के अंदर। जो दिए आप खरीदने जाओगे, जो भी मिट्टी का आप सामान खरीदने जाओगे, किसी भी कुम्हार से, किसी भी व्यक्ति से, उसके लिए मोल भाव नहीं कीजिएगा आप। किसी का दिल नहीं तोड़ना, किसी के साथ मोल भाव नहीं करना, आंख बंद कर कर वो सारा सामान अच्छे से खरीदिए आप, जिसके लिए आपने पूरा साल इंतज़ार किया इस दिवाली का। और क्योंकि हम कमीज़ें लेने चले जाते हैं, पैंट, शूज़, पता नहीं क्या क्या लेने जाते हैं, वहाँ पर रेट वेट कभी नहीं लगाते शोरूम में जाकर। बट उन लोगों के साथ, उन गरीब लोगों के साथ जो रोड पर दिए बेच रहे हैं, उनके साथ हम रेट लगाना शुरू कर देते हैं। रेट नहीं लगाना, खुश होकर उनसे वो सामान लीजिए, क्योंकि यही दिवाली उनके लिए एक त्यौहार होता है। अच्छा कमाएं, उनका दिल खुश हो, उनकी आशीषें आपको मिले, आपके परिवार के अंदर भव्यता बढ़ेगी। इसके बाद चलते हैं आगे। आज के इस दिन अपने नसीब को जगाने के लिए रोशनी, मोमबत्तियां, दिए किसी गरीब को गिफ्ट करें, क्योंकि किसी के घर के अंधेरे को अगर आप उजाले में बदलेंगे तो आपका नसीब कभी अंधेरे के गर्त के अंदर नहीं जाएगा। तो ये कार्य करना आपकी ज़िंदगी के लिए बढ़िया होगा। और इसी तरीके से ये दिवाली मनाई जाती है, चाहे आप इस साल मनाइए, चाहे अगले साल मनाइए, चाहे उससे अगले साल मनाए, चाहे आपके बच्चे मनाए, चाहे बच्चों के बच्चे मनाए, लेकिन दिवाली का जो रूल है, जो आज सेट किया हुआ है, ये ऐसे का ऐसा ही रहेगा, ये कभी भी चेंज नहीं होगा। अब आ जाते हैं दिवाली के पूजा कि किस समय पर यह पूजा करनी चाहिए। मैं हमेशा कहता हूं कि दीपावली की पूजा प्रदोष काल सबसे बेस्ट टाइम होता है। प्रदोष काल के अंदर अगर आप पूजा करते हैं तो ये बहुत बहुत अच्छा होता है। माँ लक्ष्मी की कृपा मिलती है, कुबेर की कृपा मिलती है। लेकिन साथ ही साथ के अंदर स्थिर लगन के अंदर, सिंह लग्न हो गया, वृष लग्न हो गया, इन लग्नों के अंदर भी पूजा करने का विधान है और इस समय पर की हुई पूजा भी बहुत ज़्यादा अच्छा फल देती है। लेकिन मेरी फिलॉसफी, मेरा जो स्टाइल है कुछ अलग है। मैं हमेशा कहता हूँ दीपावली बहुत अच्छा दिन है, पूरा दिन कभी भी आप पूजा करेंगे अच्छा रहेगा। लेकिन और लेकिन जो मुहूर्तों के अंदर पूजा करते हैं उनके लिए मुहूर्तों का टाइम मेरे paras parivaar के फेसबुक पेज के ऊपर आपको मिल जाएगा। वहां पर आप देखेंगे दीपावली से एक दिन या दो दिन पहले हर बार किसी भी साल आप जाएंगे वहां पर आपको मुहूर्त का टाइम, कितने बजे आपने क्या करना है, क्या करना है, सारी इंफॉर्मेशन आपको paras parivaar के फेसबुक पेज पर मिल जाएगी। तो इसलिए जो मुहूर्त से करना चाहते हैं वो फेसबुक पेज पर जाकर चेक कर सकते हैं paras parivaar के। जो पारस भाई के साथ हैं वो कभी भी कर सकते हैं, क्योंकि लक्ष्मी माँ की कृपा क्योंकि माँ लक्ष्मी हमेशा आपके अंग संग रहती है, माँ भगवती हमेशा आपके अंग संग रहती है। और इसी के साथ दीपावली आपके लिए बहुत शुभ हो, महारानी की आपके ऊपर कृपा बने और ये दीपावली आपकी ज़िंदगी की सभी उलझनों को बदल देगी, ये मुझे पता है और ये मेरा विश्वास है। अच्छे ढंग से इस दीपावली को मनाइएगा, मजा आएगा जिंदगी का। जय माता दी आपको और फिर से जय माता दी आपको।
तो जैसा कि भाई जी ने आपको बताया कि आप दीपावली के मुहूर्त से जुड़ी सभी जानकारियां प्राप्त कर सकते हैं हमारे फेसबुक पेज पर, और साथ ही आप अपने कमेंट्स हमें इंस्टाग्राम पेज पर भी भेज सकते हैं। साथ ही अगर आपका कोई प्रश्न है तो आप हमारे यूट्यूब चैनल पर कमेंट बॉक्स में भेज सकते हैं। भाई जी, आप हमारे साथ जुड़े, हमारे दर्शकों को इतनी महत्वपूर्ण जानकारियां दी, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी।
जय माता दी आपको और फिर से जय माता दी आपको। Happy Diwali and happy Diwali sister आपको।
आपको भी हैप्पी दिवाली। तो दर्शकों, आपसे यही कहना चाहेंगे कि इस दीपावली बहुत ही शानदार तरीके से अपने त्यौहार को मनाइए। जो उपाय आपको बताए गए हैं भाई जी की तरफ से, इन उपायों को अपनाइए। साथ ही आप अपनी दीपावली को मनाते हुए फ़ोटोज़ हमारे फेसबुक पेज पर शेयर कर सकते हैं। साथ ही आपको आज की हमारी ये वीडियो पसंद आई तो आप हमारे चैनल को लाइक करना, साथ ही सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। जय माता दी।
जय माता दी। वैदिक और आधुनिक भारत विविधताओं और कौतूहल से भरा है। हमारे वैदिक भारत की संस्कृति और सभ्यता अत्यंत प्राचीन है, जिसकी झलक हमारे सभी उत्सवों व त्योहारों में देखने को मिलती है। सनातन में मनाए जाने वाले हर त्योहार और हर कर्म का कोई न कोई आध्यात्मिक और वैज्ञानिक महत्व भी होता है। हमारे वैदिक भारत में कही गई बातें और त्योहारों व उत्सवों को मनाने का महत्व आज का आधुनिक भारत भी नजरअंदाज नहीं कर सकता, क्योंकि वैदिक भारत आज के आधुनिक भारत की जड़ है और जो वृक्ष जड़ों से दूर हो जाएगा उसका पनप पाना असंभव होता है। तो ऐसे में वैदिक और आधुनिक भारत को जोड़ने, सनातन की गौरवशाली संस्कृति का व्याख्यान करने और भारतीय त्योहारों व उत्सवों को मनाने के अंदाज को बताने आ रहे हैं आध्यात्मिक व मोटिवेशनल गुरु श्री श्री paras bhai ji, जो हमें बताएंगे हर उत्सव, संस्कार व त्योहार को कैसे मनाया जाए, इन्हें मनाने के पीछे छिपी पौराणिक कहानियां और उनका महत्व, साथ ही इन त्योहारों को मनाने की विधि और उससे मिलने वाले शुभ फलों को कैसे प्राप्त किया जाए कि जिंदगी जीने का मजा आ जाए। तो अपने भाई यानी श्री श्री paras bhai ji से हमेशा जुड़े रहने के लिए और उनकी अनमोल वाणी यानी उनके प्रवचनों को देखने और सुनने के लिए हमारे YouTube channel Paras Parivar glory of Sanatan Dharma को अभी सब्सक्राइब करें। बेल आइकन दबाना नहीं भूलें। यकीन करें, यही वो जगह है जो आपकी हर जिज्ञासा को खत्म करेगी, क्योंकि अपनी संस्कृति और विरासत को जानना हमारा कर्तव्य है।
क्योंकि जो हम सीखेंगे वही तो हम अपने वंश को देकर जाएंगे।